आप देख रही है MNS News सच ज़रूरी है नमस्कार दर्शको यह MNS News नेटवर्क और आप देख रहे है MNS News टीवी मैं हूँ आपके साथ सेजल तो आए देखते हैं आज ही कुछ खास खबरे एक नजर डालते हैं आज केडलाइन्स की और योगी बाबा मेरी रक्षा करे अब नहीं करूंगा गोकशी गले में तक्ती डाल कर थाने पहुच्छा गैंग्स्टर मनिपुर जातिय हिंसा के पिछे ड्रग माफिया और अव्वेदप अप्रवासी सीम बिरेंसी ने किया बड़ा दावा बिजी बी संसरी दल की बैटक में बोले पियम मोधी दोजार चोबिस में विपक्षर हैगा बाहर आए देखते हैं खबरे विस्तार से योगी बाबा मेरी रक्षा करे अब नहीं करूंगा गोकशी गले में तक्ती डाल कर थाने पहुच्छा गैंग्स्टर यूपी के बदायू में गोकशी के आरूपी में एक बदमाश ने खुद थाने पहुचकर सरेंडर कर दिया वो अपने गले में तक्ती डाल कर और दोनों हाथ उठा कर थाने पहुच्छा तक्ति में उसने अपने नाम और पते के साथ लिखा हुआ था पुलिस के सामने आत्म समर्पन कर रहा हूँ अब कभी गौकशी नहीं करूंगा योगी बाबा मेरी रक्षा करे आरोपी का ना मुहम्मद आलम है उस पर कई मुकद में दर्ज है गैंग्स्टर के तहद भी कार्य करेवाई की जा चुकी है वह करिव एक महिने से फरार चल रहा था उसे पकढ़ने के लिए पुलीस लगातार दबіч दे रही थी ऐसे में पुलिस की सक्ती देखते हुए आलम ने खुद ही सासवान पुलिस थाने पहुच कर सरेंडर कर दिया सरेंडर करने के बाद पुलिस ने आलम को हिरासत में ले लिया फिर कोट में पेश किया जहां से कोट ने उसे जेल बेज दिया आलम के सरेंडर करने के दोरान का एक वीडियो सामने आया है जिसमें वो गले में तक्ती डाल कर थाने में इंटर करता हुआ नजर आ रहा है आलम के गले में जो तक्ति लटकी थी उसमें लिखा हुआ था मैं गैंग्स्टर मामले में सहसवान पुलिस के सामने आत्म समर्पंट कर रहा हूँ अब कभी गोकशी नहीं करूँगा योगी बाबा मेरी रक्षा करे जोंकारे के मताबिक सहसुवान कोतवाली शेत्र के गाउख खेरपूर खेराती निवासी आलम गोकशी के कई मामलों में आरोपी थे कोतवाली पुलिस ने कुछ दिन पहले ही उसे और उसके गिरहों पर गैंग्स्टर की कार्योवाई की थी गोकशी के मामले में जिल जाने के बाद वर जमानत पर बाहर चल रहा था आईए बढ़ते एगली खबर की और मनिपूर जातिय हिंसा के पिछे ड्रग माफिया और अवेदा प्रवासी सियम बिरेंसी ने किया बड़ा दावा मनिपूर के मुके मंदर बिरेंसी ने समवार को राज्य में महिनों से जारी जातिय तनाओ के लिए ड्रग माफिया और अवेदा प्रवासीयों को जिम्मधार ठहराया सीने मोजुता संकट के लिए राज्यों की सिमाओ की सुरक्षवा में पिछले सरकार को विफलता को भी जिम्मधार बताया महिने से कुकी और मैतेई समुदायों के बीच जातिय संगर्ष के कारण लगबग 200 लोग मारे गए है और 60,000 से अधिक लोग बेघर हो गए है थोबल जिले के लिलांग में लोगों को संभोधित करते हुए मुख्यमंद्री ने कहा कि मौजुता संगर्षों की साजिश ड्रग माफिया और अवेद प्रवासियों ने रची जो वास्तविक जंजातियों की आवाज को दबाते हैं उन्हेंने कहा कि लड़ाई मैती और कुकी के बीच नहीं है बलकि सरकार और अवेद प्रवासियों के बीच है मुख्यमंद्री ने कहा कि मैं रोज अपने कुकी दोस्तों से फोन पर बातचीत करता हूँ वे असहाई है और सच बोलने में अशमक है क्योंकि उनको बंदुक क कि बल पर धंकाया जा रहा है आएए बढ़ते अगली खबर की और कि बीचेपी संसेजय दल की बैटक में बोले पीम मोदी दौजार चोबीस में भी विपक्ष होएगा बाहर सांसद में हुई सुरक्षा को लेकर चुक का मामला अब्तूल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है लेकर विपक्ष के बीज आरो प्रत्यारोप का दौर शुरू हो चुका है इस मुद्देस को लेकर अब तक पीम मोदी ने जम कर विपक्ष पर निशाना सादा है वा बिजेबी संसद्य दल की बैटक में पीम मोदी ने विपक्षी दलों पर निशाना साथ्य हुए कहा कि काम करना नहीं लिका होता है उन्हेंने कहा कि विपक्ष तो दोवजार चोबिस में भी बाहर रहने वाला है जिस तरह से वो नकारात में राज़ुदी कर रहा है वह बहुत बड़ी गल्दी कर रहा है कुछ बुजर्ग बीमार नेता भी बीजेपी को हटाने के नाम पर सक्र का लिया आपने स्थान पर बने रहने का आपको बता दे कि सांसत की सुरक्षा में जुन भी लोगों ने सेंदमारी Mund ऑन्के समर्तन में आज उठाने वाले लोग के लिए पीम ने कहा कि कुछ दल एक तरह से उनके समर्तन में आवाज उठा रहे है यह सेंदमारी की तरह खतरनाक है और यहां बहुत दुर्भाग्यपुर रहे हैं पियाम ने कहा कि जब 2014 में हम सत्ता में आये थे तब 18 साल के वोटर्स 10 साल के थे आगामी लोग सबाव चुनाओं में जितने को लेकर पियाम मोदी ने कहा कि विपक्ष 2014 में भी बाहर रहने वाला है अब आप हमारे चैनल को आपके मोबैल पर भी देख सकते हैं मोबैल आप पर देखने के लिए प्ले स्टोर मेंस न्यूस टीवी अप्स डाउनलोड करें इंस्टा हाइक ट्विटर फेस्बूक और कई नोटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें बने रही है मेंस न्यूस टीवी पर नमे शुकार यह है मेंस न्यूस नेट पर और आप देख रहे हैं मेंस न्यूस